जबी भी आपके आश्रवा से मुझे बोलने का उसर मिला मैंने मेरी विधान सबा में जिस जाती से मैं हूँ धुलपेट लोधी समास से उस विशे में मैंने कई बार रेस किया है और सरकार से प्रातना की है यही विधान सबा में मुख्य मंत्री जी ने वादा किया था कि मैं धुलपेट आऊंगा और जो भी मेर से बन सकता है मैं धुलपेट के विकास के लिए जनता के लिए करूँगा लेकिन आपको पता है अद्धिक्षा मुख्य मंत्री जी के पास शायद शमेनी है कि यहां से सिर्फ दो से तीन किलो मेटर दूर ही धुलपेट है लेकिन मुख्य मंत्री जी नहीं आ सके लेकिन यह जो विधान सबा है अद्धिक्षा आज आपके आशिरवा से जितने लोगों को बोलने का उसर मिल रहा है मैं समस्तों आने वाले चुनाओं में यहां से आने वाली विधान सबा में कों यह रहेगा कों नहीं रहेगा पता ने अद्धिक्षा मुझे विश्वास है कि मैं नहीं रहूँगा मुझे विश्वास है कि मैं नहीं रहूँगा क्योंकि बहार वाले भी और घर वाले भी सबी लोग शादे के मैं विधान सभा में ना रहूं लेकिन मैं आपके माध्यम से मुख्य मंत्री से यह निविधन करना चाहूंगा कि मैं रहूं या ना रहूं मेरे धुलपेट की जनता कोई उपर आपका आशिरवाद रहना चाहिए अद्धिक्षा क्योंकि आज भी अद्धिक्षा वो समय से लेकर ये समय तक धुलपेट की जनता प्रतिक्षा कर रही है कि कब सरकार द्वारा हमारे उपर आशिरवाद मिलेगा जो लोग गुडंबा करते थे, गुडंबा बंद हो गया आज भी कहीं लोग बेरोजगार है अद्धिक्षा आज भी आपके सयोग से, यानि आपके सयोग के लिए मुख्यमंत्री जी के सयोग के लिए प्रतिक्षा कर रहे अद्धिक्षा मैं निवेदन करना चाहूँगा के जनता के लिए दूलपेट की जनता के लिए लोधी समाज के लिए कोई अच्छी सी योजना बनाए अद्धिक्षा और उनका भला कर रहे अद्धिक्षा दन्यवाद गवरो शासन सब्लू राजा सिंगारू दूल पेट विच्छेन लो लेवनेत नेट नम्शानी